हलो गाइज गुद मॉनिंग आज जब मैं सुबह उठी तो बुलूल मुझे ऐसे पता नहीं क्यों गूर रही थी ज़रूर मेरे चेहरे पे कोई मक्की बैटी होगी फिर मैंने उठने के बाद सोचा नारियल पानी पीने के लिए इसमें से गैस थोड़ा ही पानी निकला और द लंडन के नजारे ये वेडियो भी उसीने सुबह सुबह भेज दी वाउ यार क्या प्यारी सिटी है फिर उससे मुझे याद आया कि क्यों ना मैं ये पास्ता बनाओ जो मेरी बहन लंडन से लाई थी तो हमने पास्ता बनने की तैयारी शुरू की और इसका थोड़ा सा बनने के बाद जब हमने तेस करके देखा तो ये बहुत ही बेकार सा लग रहा था फिर इसमें एक किलो नमक, दो किलो चली फ्लेक्स और तीन किलो और गैनो डालने के बाद कुछ टेस्टी कुआ इसकी स्मेल से सिंबा भी किचन से भाग गया मैंने सिंबा को बहुत बुलाया पर वो लोटके तो आया ही नहीं किचन में थोड़ा तो अजीब था, अभी मुझे केले ही खाना पड़ेगा और गाइस ये देखो, कल रात में सिंबा ये पर्दे का गुंगट बना के पता नहीं क्यों उड़के बैठा वा था क्या ये भूद बन के मुझे डराने की कोशिश कर रहा था या फिर ये और बुल-बुल हाइदन सीख खेल रहे थे बैसे क्यूट तो बहुत ही लग रहा है ये ओली, कितना प्यारा है गाइस, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा कि ये क्या करने की कोशिश कर रहा है तब तक ले टारा, बाई-बाई